तो दोस्तों शुरुआत करते हैं अब Will Eternal episode eight की। शाह बादशाह पर जब हमला होता है स्वॉर्ड से तो फिर जो उसका टर्टल होता है उसके हाथ से छूट जाता है और वो टर्टल जाके दूसरे डिसेबल के मुंह पर लग जाता है। इस वजह से शाह बादशाह वो राउंड जीत जाता है। सारे डिसेबल हैरान हो जाते हैं और वो शाह बादशाह से बोल रहे होते हैं कि जो तुम्हारा टर्टल है उसे किसी वेपन की तरह कंसिडर नहीं किया जाएगा, और वैसे भी ना ही कोई तुमने मार्शल आर्ट यूज़ की है, तुम ये राउंड कैसे जीत गए हो, ये सिर्फ एक तुक्का है। फिर पीक मास्टर सारे डिसेबल को चुप कराते हैं और वो बोल रहे होते हैं कि इसको हम वेपन की तरह कंसिडर नहीं कर सकते हैं, तो फिर शाह बादशाह जितने तुम्हारे प्रॉप्स हैं तुम्हें सारे बाहर निकालने होंगे। फिर शाह बादशाह अपने सारे वेपन्स निकाल रहा होता है, वो सारे देखकर डिसेबल चौंक जाते हैं और बोल रहे होते हैं क्या तुम यहाँ पर ग्रोसरी स्टोर खोलने आए हो। पीक मास्टर ये सब देखकर हंस रहे होते हैं और वो अंकल ली से बोल रहे होते हैं कि मुझे ये लड़का पसंद आया एज अ डिसिपल के तौर पर। फिर शाह बच्चन सारे अपने वेपन्स लेता है और उन्हें बाहर लेकर जा रहा होता है। सारे डिसिपल बोल रहे होते हैं कि ये टैलेंटेड नहीं है और वो उसका मजाक उड़ा रहे होते हैं। अब कंपटीशन की फर्स्ट स्टेज खत्म हो जाती है, अब बारी होती है सेकंड स्टेज की। तो फिर जो भी डिसिपल जीते होते हैं राउंड उनको दोबारा बुलाया जाता है बॉल चूज़ करने के लिए। फिर एक एक करके सारे डिसिपल बॉल चूज़ करते हैं। शाह बच्चन बोल रहा होता है कि अगर मैं ये राउंड जीत जाऊंगा तो फिर मैं आसानी से टॉप फाइव में आ जाऊंगा, फिर मुझे कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर इस राउंड में मैं किसी ऐसे अपोनेंट का सामना करूं जो कि मुझसे वीक हो तो फिर ये बहुत ही अच्छी बात होगी। फिर फेंगी स्टेज पर आता है और वो बोल रहा होता है कि जिसके पास भी नंबर टू की बॉल है वो मेरे सामने आ जाए। नंबर टू होता है शाह बच्चन का। तो फिर फेंगी अपनी स्वॉर्ड निकाल लेता है, शाह बच्चन से बोल रहा होता है कि ये राउंड तुम नहीं जीत पाओगे। शाह बच्चन डर की वजह से फेंगी की तरफ नहीं देख रहा होता, बल्कि उसने अपनी बैक उसकी तरफ कर रखी होती है। फिर डिसिपल पूछ रहे होते हैं क्या ये कोई नई टेक्निक है। तभी शाह बच्चन को एक आइडिया आता है। फिर वो एक ऐसा पोज बनाता है ताकि सबको लगे कि ये एक नई टेक्निक है। शाह बच्चन अपने मन में बोल रहा होता है कि अगर उसने सामने से हमला किया तो फिर वो मारा जाएगा, अगर पीछे से भी हमला करा तो फिर उसमें भी कोई चांस नहीं है। काफ़ी देर तक शाह बच्चन ऐसे ही खड़ा रहता है। तो फिर फेंगी को पता चल जाता है कि वो प्रिटेंड कर रहा है। फिर वो अपनी स्वॉर्ड लेता है और शाह बच्चन पर हमला करने के लिए जाता है। जब वो हमला करता है तो फिर वो देखता है कि शाह बच्चन वहाँ पर नहीं होता है, बल्कि उसने उसके पैर पकड़ रखे होते हैं और वो उससे माफ़ी मांग रहा होता है। फेंगी अपना पैर छुड़ाने की कोशिश कर रहा होता है बट शाह बच्चन नहीं जोड़ रहा होता। फिर फेंगी उससे बोलता है कि जो भी तुम्हारे मूव है तुम मुझे दिखा सकते हो। तभी शाह बच्चन उसका पैर छोड़ता है। इसके बाद शाह बच्चन अपनी रिफाइन की हुई स्वॉर्ड निकालता है और वो ऐसे कर रहा होता है कि जैसे कोई वो टेक्निक की प्रैक्टिस कर रहा है। काफ़ी देर तक शाह बच्चन अपनी स्वॉर्ड हाथ में पकड़े रहता है और ऐसे ही करता रहता है और आखिर में जाके वो थक जाता है। फिर उसकी स्वॉर्ड नीचे गिर जाती है और उसी टाइम पर फेंगी हमला करना स्टार्ट कर देता है। फेंगी लगातार शाह बच्चन पर हमला कर रहा होता है बट वो बच रहा होता है। आखिर में जब उसे गुस्सा आता है तो फिर अपनी टेक्निक यूज़ करने जा रहा होता है। शाह बच्चन के गले में एक लॉकेट होता है जिसमें कि एक पेंडेंट होता है। अचानक से उसमें से एक लाइट निकलती है और फेंगी वहीं पर गिर जाता है। इस वजह से फेंगी का गुस्सा और भी बढ़ जाता है। फिर वो अपना ब्लड लेता है, अपनी स्वॉर्ड के साथ उसे फोर्ज करता है। सारे डिसेबल पीछे हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि फेंगी सीरियस हो गया और जो उसकी टेक्निक होती है बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। इसके बाद वो अपनी स्वॉर्ड से शाह बच्चन में हमला करता है और वहीं पर उसकी वुडन स्वॉर्ड भी पड़ी होती है। फिर शाह बच्चन भी वुडन स्वॉर्ड लेता है और वो भी उससे हमला करता है और अचानक वहाँ पर एक धमाका होता है। धमाके के बाद जो सारे डिसेबल देखते हैं वो सारे चौंक जाते हैं क्योंकि वहाँ पर ज़मीन पर क्रैक आ गए होते हैं और जो फेंगी की स्वॉर्ड होती है वो टूट गई होती है। किसी भी डिसेबल को यकीन नहीं हो रहा था क्योंकि जो फेंगी होता है वो ज़ख्मी हालत में ज़मीन पर पड़ा हुआ होता है।
इसके बाद वहाँ पर पीक मास्टर मी शांग भी आती हैं और वो शाह वाचन के लिए क्लैपिंग कर रही होती है। फिर अंकल ने उनसे पूछ रहे होते हैं कि आप यहाँ पर क्यों आई हो। शांग बोल रही होती है, मैंने सुना है कि तुम इस लड़के को इस कंपटीशन में लेकर आए हो और साथ ही में पार्टिसिपेट करने को कहा है, तो फिर इस वजह से मैं इसे देखने के लिए आई हूँ। और जो इसका ट्रेजर है रिफाइनिंग का, वो बहुत ही ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, क्योंकि जो स्पिरिट पावर है वो थ्री टाइम्स है। इसके बावजूद भी वो जिस हिसाब से हैंड लिफ्ट करता है और जितनी स्मूथली ले आता है, ये बहुत ही इनक्रेडिबल बात है। शाह वाचन बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है और बोल रहा होता है कि मैं टॉप थ्री में आ गया हूँ, तो फिर मुझे हार्डवर्क करने की कोई ज़रूरत नहीं है। डिसेबल बोल रहे होते हैं कि ये कौन सा लक लेके आया है कि ये सारे राउंड जीतते जा रहा है, वो भी तुक्के में। उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया और ये फाइनल राउंड तक पहुँच गया है। अब अगला राउंड होता है डू लिंगफे और शियांग के बीच में। जो भी उन दोनों में से राउंड जीतेगा वो जाके शाह वचन से लड़ेगा फाइनल्स में। फिर वो फाइट स्टार्ट होती है, तो फिर सारे डिसेबल को फाइट देखकर मज़ा आ रहा होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती है और उन दोनों की बराबरी हो रही होती है। लेकिन आखिर में जाकर डू लिंगफे शियांग को हरा देती है। डू लिंगफे बहुत ज़्यादा थक गई होती है, तो फिर शाह वचन वहाँ पर जाता है और वो बोल रहा होता है कि आपको थोड़ा आराम करने की ज़रूरत है क्योंकि मुझे पता है कि मैं आखिरी राउंड नहीं जीतने वाला हूँ। जैसे ही मैं आपसे लड़ने के लिए आया हूँ मैं वैसे ही गिव अप कर दूँगा और आप आसानी से ये राउंड जीत जाओगी। डू लिंगफे को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है। फिर वो अपनी स्वॉर्ड शाह वचन के पास फेंकती है और उससे बोल रही होती है कि तुम अपने ट्रेजर और अपने लक की वजह से यहाँ तक पहुँचे हो और तुम आखिरी राउंड में जाके गिव अप कर रहे हो, तुम मेरी रेपुटेशन को ख़राब कर रहे हो, तुम्हें पता है। शाह वचन बोल रहा होता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, बट वहाँ पर जितने भी डिसेबल होते हैं वो सारे शाह वचन को डांट रहे होते हैं और बोल रहे होते हैं कि तुम्हारी ही गलती है, तुम डू लिंगफे की बेइज्जती कर रहे हो। कुछ देर तक आराम करने के बाद शाम को दोबारा फाइनल राउंड स्टार्ट होता है। फिर वो मेन स्टेज पर आते हैं, तो फिर शाह वचन बोल रहा होता है कि मैं हार मान रहा हूँ, बट do लिंगफे मना करते हुए कहती है कि सिर्फ मेरा एक ही मूव काफ़ी है तुम्हें हराने के लिए। डू लिंगफे अपना वही मूव इस्तेमाल करती है, फिर वो अपनी स्वॉर्ड लेती है और तेज़ी से शाह वचन की ओर बढ़ रही होती है। शाह वचन के पास पहुंचने तक फिर वो उसकी चेस्ट पर वो स्वॉर्ड मार देती है। इसके बाद शाह वचन वहीं पर गिर जाता है और सारे डिसेबल हैरान हो जाते हैं।